फ्रेंड्स, सभी को मेरा नमस्कार। ये देखिए आज हम momos बनाने चल रहे हैं। तो ये हमने बारीक कद्दूकस कर लिया है, पत्ता गोभी है ये, और ये गाजर है, ये शिमला मिर्च हमने किया है छोटे छोटे टुकड़े में, और एक हरी मिर्च हमने छोटा छोटा टुकड़ा लिया है, हरी धनिया हमने लिया है। अब हम इसको चल रहे हैं हल्का सा फ्राई करने। हल्का सा हम इसमें ऑयल डाल दिए हैं, गरम है, हम जीरा हल्का सा डाल दिए हैं। ये छोटे छोटे पीस में दो तीन पीस लहसुन लिए हैं, इसको डाल दिए हैं। बारीक कटा हुआ प्याज, हम इसमें थोड़ा सा हरा मिर्च डाल दे रहे हैं। इसमें हम सारी सब्जियों को फ्राई करेंगे दो मिनट के लिए। ये हमारी सारी सब्जियां हल्का सा दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इसमें हम हल्का सा गोल मिर्च डाल रहे हैं पिसा हुआ। नमक अभी हम बाद में डालेंगे, नहीं तो सब्जियां हमारी गर्म है, गल जाएंगी। ये देखिए खिला खिला ये सारी सब्जियां हमारी पक गई है हल्का सा। इसमें हम हरी धनिया मिला दे रहे हैं और इसको हम ठंडा कर लिए हैं। तो इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं। अब इसको मिला के हम रख देते हैं, मैदा तैयार कर लेते हैं। इसको हम इसमें निकाल ले रहे हैं, ठंडा हो तब तक हम मैदा तैयार कर लेते हैं। चटनी रख देते हैं, पकता रहे तब हम मैदा लगाते हैं। ये देखिए लहसुन लिए हैं, ये हमने छोटा छोटा पीस अदरक लिया है, ये हम पिसा हुआ मिर्चा लिए हैं, खड़ा नहीं है तो पिसा ले ले रहे हैं। इसमें थोड़ा तीखा रहेगा तो मज़ा आएगा, चटनी थोड़ा तीखी रहनी चाहिए। ये हमारा गर्म हो रहा है तो इसमें हम टमाटर भी डाल दे रहे हैं।
स्वाद अनुसार नमक डाल दे रहे हैं। ये हमारा अच्छे से पक जाए तब हम इसको पीसते हैं। इसको हम रख दिए हैं, मैदा लगा लेते हैं।
इधर आपका ये momos का मसाला ना,
ये हमारा हाँ बन के रेडी है। अब हम मैदा लगा लेते हैं। इसमें हम हल्का सा, लगभग एक कटोरी हमने मैदा लिया है। इसमें हम हल्का सा नमक मिलाएंगे और हम ऑयल मिलाएंगे। ऑयल मिला रहे हैं। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे हाथ से। उसके बाद हम पानी डालेंगे। ये हम मैदे में हल्का हल्का पानी डाल के इसको सान रहे हैं।
देखिए इसको गूँथा जा रहा है।
ये मैदा है, हमारा
इधर ये आपका momos का मसाला तैयार है और इधर ये चटनी आपकी तैयार हो रही है, तीखी चटनी।
मसाला तैयार है।
देखिए ये बर्तन तो नहीं है लेकिन जुआड़ से momos बना रहे हैं। देखिए गर्म पानी कढ़ाई में हो रहा है और इसके ऊपर जो है इस तरह
ये हम प्लेट रख रहे हैं इस तरह।
ये
ये प्लेट रख दिए हैं। अब हम लोई बना रहे हैं छोटी छोटी।
momos इसी के ऊपर रखेंगे, इसके ऊपर ढकेंगे।
अभी दिखाइए हो गया है एकदम, देखिए सॉफ्ट हो गया है। इसको हम छोटी छोटी लोई बना रहे हैं। अब हम ये देखिए, अब इसको हम बेलेंगे पतला पतला। हल्का सा सूखा मैदा लगा ले रहे हैं,
हल्का सा रिफाइन ऊपर से लगा दिया
ऊपर से ऑयल लगा दे रहे हैं अच्छे से पतला सा।
है।
ये छोटी छोटी हमने मैदे की पूड़ी बना ली है, बहुत पतला ही बनाया है हमने। अब इसमें हम ये सब्जी डालेंगे जो हमने फ्राई किया है। इसको इस तरीके से हम मोड़ेंगे, इस तरीके से हम मोड़ेंगे सभी को।
ये हम इस तरह सब सभी momos को बना ले रहे हैं। ये इस तरह से फोल्ड कर रहे हैं, कई तरीके से फोल्ड होता है। ये इस तरीके से फोल्ड होता है, आप कोई भी तरीके से कर सकती हैं। अब ये momos मेरा बन गया है। ये देखिए, हम पानी रख दिए थे, पानी में भाप बन गया है।
देखिए भाप निकल रहा है ना।
अब इसमें हम ऐसे रख रहे हैं सभी momos को।
momos की कोई मशीन भी आती है ना शायद,
नहीं बर्तन आता है तो बर्तन में ढक के बनाया जाता है, हम तो कढ़ाई में ही बना रहे हैं।
इसको बोलते हैं देसी जुगाड़।
इस तरीके से हम बना रहे हैं।
यूँ से
अब इसको हम ढक दे रहे हैं लगभग दस मिनट के लिए अच्छे से। ये हमारा भाप बाहर नहीं निकलेगा अच्छे से। गैस को हम लो कर दे रहे हैं,
momos की चटनी भी मैं तैयार कर दिया हूँ और बहुत तीखी चटनी है। इधर चटनी बन रहा है और इधर momos जो है पक रहा है और इधर और momos की तैयारी चल रही है।
ढक्कन को हम हटा रहे हैं। ये देखिए momos हमारा पक गया है, किस तरह से दिख रहा है हल्का सा। अब इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं।
ये निकाल लिया जा रहा है।
ये हम momos को प्लेट में निकाल रहे हैं। बच्चे खाने के लिए बोल रहे हैं तो बच्चों को हम पहले देंगे। ये हमारा इस तरह से देखिए, ये बाहर से भी पक्का है और इसको हम तोड़ के दिखाते हैं, अंदर से भी बहुत सॉफ्ट है। ये हमारी चटनी भी रेडी है। इस तरफ हम चटनी भी रख देते हैं। इसको हम दिखाते हैं तोड़ के। ये देखिए, अभी तो गर्म है। ये देखिए, ये बहुत अच्छी तरीके से पक गया है momos हमारा। अब ये खाने के लिए रेडी है। बच्चे चल रहे हैं इसको खाने। तब तक हम और रख देते हैं, पकता रहे हमारा। हाँ फ्रेंड्स, ये हमारा momos बन के रेडी है घर के ही बर्तन से, बहुत ही टेस्टी बना है। आप भी इस तरह से ट्राई करिएगा, अपने घर वालों को खिलाइएगा। अगर मेरा तरीका पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए प्लीज़ दोस्तों। धन्यवाद।